नमस्कार, जय हिंद, जय भारत दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका सीकर 23 न्यूज़ चैनल में कि जैसे कि आप सभी को पता है राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 संपन्न हो चुके हैं और कल जो थी वो 30 नवंबर 2023 का दिन था। सरकार की तरफ से पाबंदी लगी हुई थी कि, कि किसी भी प्रकार के जो टीवी चैनल है वो 30 नवंबर 2023 शाम पाँच बजे के पहले एग्जिट पोल नहीं बता सकते हैं। मगर कल शाम को पाँच बजे के बाद में जैसे ही बड़े टीवी चैनलों के, छोटे टीवी चैनलों के और सट्टा बाज़ार की ओर से जो एग्जिट पोल जो आउट हुए हैं, एग्जिट पोल जो देखने को मिले हैं, वो काफ़ी ज़्यादा राजस्थान विधानसभा चुनाव में चौंकाने वाले नज़र आए हैं। और इसी क्रम में आज हम पहुँचे हैं सीकर विधानसभा क्षेत्र के सीकर शहर के पिपराली रोड स्थित और यहाँ पर हमारे साथ में मौजूद है किन्नर समाज। किन्नर समाज ने इस विधानसभा चुनाव के अंदर अपनी बहुत ही अहम भूमिका जो है वो निभाई थी और इन्होंने भी मतदान किया था और इनको भी किन्नर समाज को भी महिला पुरुष के साथ में शामिल किया गया था और मतदान करने का इनको अवसर जो है वो प्राप्त हुआ था। तो इनसे जानेंगे कि जो विधानसभा चुनाव के जो नतीजे हैं तीन तारीख को यानी परसों आने वाले हैं, वो क्या कुछ रहने वाले हैं, इनको कौन सी सरकार से जो है वो फ़ायदा मिलता है या फिर कौन सी सरकार से फ़ायदा नहीं मिलता है, आम जन को क्या कुछ संदेश देना चाहते हैं, महिला पुरुष को क्या कुछ संदेश देना चाहते हैं, सारी बातें करेंगे इन्हीं की जुबानी। जी आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
नमस्कार जी, सभी मेरे सीकर निवासियों को जय श्री राम।
सबसे पहले आप अपना नाम बताइए।
आ, मेरा नाम माही शेखावत और जो यहाँ के गद्दी नशीन हैं सीकर, लक्ष्मणगढ़, रिंगस और जो नीचे के इलाके के क्षेत्र के जो गद्दी नशीन है वो पायल बाई जी की शिष्य, पिंकी बाई की शिष्य, मैं माही शेखावत हूँ।
2023 के जो मतदान है वो संपन्न हो चुके हैं।
जी, 2023 के जो विधानसभा के चुनाव हैं वो संपन्न हो चुके हैं और जो कि हमारा देश है एक लोकतंत्र देश है, जिसकी आर्थिक और सामाजिक प्रणाली को चलाने के लिए हमारी लोकतंत्र सरकार एक मतदान को आगे रखती है, जिसमें कि हम अपने देश को ये देख सकते हैं कि कौन सी सरकार इस देश को आगे बढ़ा सकती है और कौन सी सरकार इस देश की मतलब की स्थिति को नीचे गिरा सकती है। इसके लिए हम लोकतंत्र की प्रणाली को चलाने के लिए मतदान करते हैं।
माही जी, एक आपसे एक सवाल पूछेंगे कि पिछले काफ़ी वर्ष पहले एक किन्नर समाज को एक अलग नज़रों से देखा जाता था और अब जो है वो धीरे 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 इम्प्रूवमेंट हुआ है, लोगों का जो नज़रिया है वो चेंज हुआ है, अब कैसा महसूस होता है आप लोगों को?
देखो, पिछले कई सालों से हमारे किन्नर समाज को तो बहुत ही अलग तरीके और नज़रिए से देखा जाता था। लोग ऐसे बात करने से भी कतराते थे और घरों में इंटर होने से भी हम लोगों को इजाज़त बहुत कम मिलती थी। और जो आज की सरकार है, जो भी आ, समाज बहुत हमारा एक्टिवेट हो चुका है, उसमें हम लोगों को बहुत सारे अधिकार प्राप्त हुए हैं कोर्ट से, और जो कि मतदान का है और भी हमें बहुत सारे अधिकार मिले हैं और हमें एक अछूत माना जाता था। अब तो बिल्कुल हम बहुत खुश हैं कि हमें भी एक देश का नागरिक होने का अधिकार मिला है।
अच्छा, ये जो अभी दो दिन तीन दिन पहले, पाँच दिन पहले, एक हफ्ते पहले जो ये मतदान जो संपन्न हुए हैं, इस मतदान में आपने भी अहम भूमिका निभाई है, आपने भी मतदान किया है, कैसा कुछ महसूस हो रहा था आपको?
आ, ये पीछे से अपने 24 नवंबर को मतदान थे, तो हम वैसे हमारा बधाई का कार्य है, बधाई के कार्य को छोड़ के भी हमने पहले मतदान किया। सुबह हम गए थे, अच्छी सिक्योरिटी थी, अच्छी व्यवस्था थी कानून की भी। मेरे गुरुजी भी गए थे और मैं भी गई थी मतदान करने के लिए। लोगों में भी बहुत उत्साह था और हमें देख के कि हमारे आज किन्नर समाज भी मतलब वोट देने के लिए यहाँ पे मतदान करने के लिए आए, अच्छा महसूस हुआ था बहुत ज़्यादा।
अच्छा, किन्नर समाज को और आपके जो उस्ताद हैं इनको क्या कुछ महसूस होता है, क्या कुछ राजस्थान के अंदर जो है वो सरकार बनने जा रही है? क्योंकि अभी कल शाम से एग्जिट पोल जो है वो बराबर धड़ाके से चल रहे हैं और राजस्थान की जो पाँच करोड़ से ज़्यादा जो जनता है वो परिणाम का इंतज़ार बेसब्री से कर रही है। आपके अनुमा अनुसार क्या कुछ रहने वाला है?
देखो, एग्जिट पोल का तो मैं यही कहना चाहूँगी कि सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया पे तो देखो अफवाहें भी उड़ाई जाती हैं, किसी को ऊंचा करा जाता है कि मतलब कि समाज में बहुत सारी कुरीतियाँ हैं, मतलब हिंसा भी फैलाई जाती है। और दूध का दूध पानी का पानी तो तीन तारीख को ही होगा। और चाहे कांग्रेस की सरकार आए चाहे भाजपा की सरकार आए, हमारे लिए दोनों बराबर हैं। पर सरकार वही आए जो देश की आर्थिक स्थिति और सामाजिक स्थिति को अच्छे से बरकरार कर सके और अपने जो समाज के अंदर बेरोजगारी है, पढ़े लिखे युवा हैं, उन लोगों को नौकरियां मिल सकें। और जो मतलब कि आज आज के टाइम में बहुत कुछ हो रहा है, गुंडागर्दी, जैसे कि आम इंसान रोड पे भी नहीं निकल सकता। और हमारे राजस्थान की सरकार बहुत अच्छी है, हम बेफिक्र होके चलो निकल भी जाते हैं रास्ते पे, ऐसा कुछ नहीं है। फिर भी हम तो यही आस करते हैं कि जो भी सरकार आए अच्छी सरकार आए।
राजस्थान में दो राष्ट्रीय पार्टियों ने चुनाव लड़ा है और दोनों पार्टियां मजबूत हैं। स्थिति आप बता रहे हैं कि दोनों कोई भी आ सकती है, मगर किन्नर समाज को और आपको कौन सी सरकार से ज़्यादा फायदा होता है?
देखो, इसके बारे में मैं कुछ भी नहीं कह सकती, सरकारों का मामला है और हमने जो मतदान किया है हमने तो हमारा सोच समझ के किया है। जो मतदान होते हैं अपने वो गुप्त होते हैं, ठीक है। और इसका तो मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि तीन तारीख को ही पता चलेगा, जो कि अपनी टाइमिंग रहेगी सुबह से लेकर शाम तक जो भी रिजल्ट आएगा उसके बाद में ही कह सकती हूँ, इससे पहले मैं कुछ नहीं कह सकती।
किन्नर समाज की ओर से आप सरकारों को क्या कुछ संदेश देना चाहती हैं, या फिर जो शहर की जो जनता है या जो देश की या जो प्रदेश की जनता है उनको क्या कुछ संदेश देना चाहते हैं आप?
देखो, शहर की जनता को तो मैं यही संदेश देना चाहती हूँ कि आजकल के वैसे तो युवा पीढ़ी पढ़ी लिखी है, उनको पता है कि मतदान किस तरीके से करना है, कैसे करना है। और जो अशिक्षित लोग हैं, गरीब हैं, अपना वोट बेच भी देते हैं, उन लोगों को नहीं पता रहता। वो लोग ऐसी सरकार को चुन लेते हैं कि जो कि खुद ही अशिक्षित नेता है, वो देश को क्या चला सकेगा, जिसको कुछ पता ही नहीं। और आम जनता तो पढ़ी लिखी है, उन्होंने अपने जो वोटर दिए हैं, वोट दी है, मतदान किया है तो सोच समझ के किया होगा। और मैं तो यही कहती हूँ कि जो भी सरकार आए, अच्छी सरकार आए, हमारे देश का विकास आगे तक कर सके।
नाम बता दीजिए अपना।
मेरा नाम माही शेखावत है, मैं पिंकी बाई की चेला हूँ और ये जो गद्दीपति हैं यहाँ के, हमारे पायल बाई जी हैं, रिंगस के, लक्ष्मणगढ़ के और आसपास क्षेत्र के।
तो ये थे हमारे साथ में किन्नर समाज के माही शेखावत, जिन्होंने पूरे बेबाक होकर पूरी बातें बताई हैं। एग्जिट पोल जो टीवी चैनलों पर चल रहे हैं, राजनीतिक विशेषज्ञों के जो एग्जिट पोल चल रहे हैं और या फिर किसी दूसरी अन्य पार्टियों की ओर से जो एग्जिट पोल चल रहे हैं, उनको बिल्कुल सिरे से खारिज करते हुए इन्होंने कुछ भी कहने से बचा है। और आमजन से जो है वो अपील करते हुए नजर आ रहे हैं कि तीन तारीख का इंतज़ार कीजिए और तीन तारीख को जो परिणाम होंगे वो सबके सामने होंगे। जी, अपना नाम बताइए।
जी, मेरा नाम लवली बाई है, मैं गद्दी नशीन पायल बाई की शिष्या हूँ। जय हिंद, जय भारत सभी मेरे देशवासियों को। तो मैं तो यही कहना चाहती हूँ कि जो भी सरकार आए अच्छे के लिए आए। हम तो देखो पहले किसी को कुछ कह नहीं सकते कि ये सरकार आए, कांग्रेस आई या बीजेपी आए, दोनों हमारे लिए अच्छे हैं। जो भी सरकार आए अच्छा आए और देश के लिए कुछ अच्छा करें। तो देश में आगे जो काफ़ी लोग बेरोज़गारी बैठे हैं उनके लिए भी कुछ अच्छा करें, सबके लिए अच्छा करें। मैं यही कहना चाहती हूँ। गद्दी नशीन पायल बाई की शिष्या लवली बाई बात कर।
तो अभी हम लोग मौजूद थे सीकर के पिपराली रोड स्थित किन्नर समाज के साथ में और किन्नर समाज ने मतदान किया है, मतदान के अंदर अहम भूमिका निभाई है। और जैसे कि आपने देखा कि जो पायल भाई जी हैं वो सीकर सहित आसपास के कई क्षेत्रों के जो है वो जिम्मेदार हैं किन्नर समाज के। इन्होंने भी मतदान किया था और मतदान को लेकर ये सरकार का जो है वो धन्यवाद भी व्यक्त कर रहे हैं कि हमें इस प्रकार से जो है वो महिला पुरुष के साथ में शामिल किया है। और भाजपा और कांग्रेस दोनों ही सरकार से इनको फ़ायदा है, दोनों ही सरकार से इनको नुकसान है। जो भी बातें थी आपने इनकी जुबानी सुनी है। तो देखते रहिए सीकर 23 न्यूज़, हमेशा आपके साथ। जय हिंद, जय भारत।
वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।